एक पापा अपनी चार वर्ष की बेटी मानसी से बहुत प्यार करते थे। ऑफिस से लौटते समय वह हर रोज उसके लिए तरह तरह के खिलौने और खाने पीने की चीज़ें लाते थे। मानसी भी अपने पापा से बहुत प्यार करती थी और हमेशा अपनी तोतली आवाज़ में पापा पापा कहकर बुलाती रहती थी। दिन बहुत ही अच्छे से बीत रहे थे कि अचानक एक दिन मानसी को बहुत तेज बुखार आ गया। सब लोग घबरा गए। वे दौड़े दौड़े डॉक्टर के पास गए, लेकिन वहाँ पर ले जाते ले जाते मानसी की मृत्यु हो जाती है। परिवार पर तो मानो पहाड़ ही टूट पड़ा और पिता की हालत तो मरने जैसी हो गई। मानसी के जाने के बाद अब मानसी के जाने के बाद उसके पापा ना तो किसी से बोलते और न किसी से बात करते। यहाँ तक कि ऑफिस जाना भी छोड़ दिया और घर घर में ही और किसी से बोलना भी छोड़ दिया। आस पड़ोस के लोग, रिश्तेदारों, उन्होंने समझाने की बहुत कोशिश की, पर वह किसी की नहीं सुनते थे। उनके मुँह से बस एक ही शब्द निकलता था, मानसी मेरी बेटी। एक दिन ऐसे ही मानसी के बारे में सोचते सोचते उनकी आँख लग गई और उन्हें एक सपना आया। सपने में उसे मानसी देखी। उसे देखते ही पिता बोलने लगे, मानसी मेरी प्यारी बेटी, सभी परियों की मोमबत्तियां जल रही है, पर तुम्हारी बुझी हुई क्यों है? तुम इसे जला क्यों नहीं लेती हो? मानसी बोली, पापा मैं तो बार बार मोमबत्ती जला लेती हूँ, पर आप इतना रोते रहते हो कि आपके आंसुओं से मेरी मोमबत्तियाँ बुझ जाती है। यह सुनते ही पिता की नींद टूट जाती है। उन्हें अपनी गलती का एहसास होने लगता है। वो समझ जाते हैं कि उनके इस दुखी रहने से उनकी बेटी भी खुश नहीं रहती और फिर से सामान्य जीवन की तरफ आगे बढ़ने लगते हैं। दोस्तों, किसी भी गरीब किसी भी करीबी के जाने का गम शब्दों से बयान नहीं किया जा सकता, पर कहीं ना कहीं हमें अपने आप को मजबूत करके रखना पड़ता है और अपनी जिम्मेदारियों को निभाना पड़ता है और शायद ऐसा करना ही मरने वालों मरने वाले की आत्मा को शांति प्रदान करता है। इसमें कोई संदेह नहीं है कि जो हमसे प्यार करते हैं वे हमेशा खुश हमेशा खुश देखना चाहते हैं, अपने के जाने के बाद भी। धन्यवाद दोस्तों, आपको कहानी पसंद आई हो तो लाइक कमेंट शेयर करें और चैनल को subscribe करना ना भूलें। धन्यवाद।